माँ, ये मधु है, मैं इससे प्यार करता हूँ और मैं इससे शादी करना चाहता हूँ।
क्या बोल रहा है तू? तू अपने पसंद से शादी करेगा? मैंने तुझे इसी पल के लिए पाल पोस के बड़ा किया था कि तू बड़ा होके अपनी मनमानी करे।
माँ, ये बहुत अच्छी लड़की है, तुम्हारी बहुत सेवा करेगी।
मधु बेटा, तेरे पापा क्या करते हैं?
आंटी, मेरे पापा आर्मी में हैं।
बाप आर्मी में है तो दहेज तो देगा ही, कर लेती हूँ इसकी शादी। बहू तेरी पहली दिवाली है, तेरा भाई तो आएगा ना? हमारे यहाँ रिवाज है, बहू के मायके से सभी के लिए कपड़े आते हैं और बहुत सारी मिठाइयाँ आती हैं।
मम्मी जी, आपको तो पता है मेरी माँ नहीं है। भैया भाभी आएँगे या नहीं मुझे नहीं पता।
बहू, तू ये क्या कह रही है? बहू, दिवाली तो हो गई, तेरा भाई तो आया नहीं। जब तेरा भाई आया ही नहीं तो शगुन कहाँ से लेके आएगा? मैं बुढ़ी हो गई हूँ, लेकिन मेरे मायके से हमेशा शगुन आता है। कैसा तेरा मायका है?
मम्मी जी, जब तक माँ होती है तभी तक मायका होता है। मेरे भैया भाभी मुझे तो कभी याद भी नहीं करते, एक फ़ोन तो करते नहीं हैं। और शगुन क्या देंगे, जब तक मेरी मम्मी थी तो शगुन भी भेजाती थी और फ़ोन भी करती थी, कभी कभार बुला भी लिया करती थी।
अरे माँ मर गई, कम से कम तेरा बाप तो ज़िंदा है, उसे तो रीति रिवाज का ध्यान रखना चाहिए। उसे तो सोचना चाहिए रीति रिवाज के बारे में। बेटी ब्याह दिया, बस फ्री हो गया।
मम्मी जी, अब तो पापा भी एक फ़ोन नहीं करते। वो अपनी बहू और नाती पोतों में इतने रच बस गए हैं कि उन्हें बेटी की ज़रूरत ही नहीं है।
अरे मेरे बेटे ने मजबूर कर दिया, नहीं मैं तुझसे कभी शादी करती अपने बेटे की, कहीं अच्छे घर शादी करती तो शगुन तो आता, दहेज तो आता।
मम्मी जी बस करिए, मेरी माँ मर गई, मेरा मायका छूट गया, आपको दहेज और शगुन की पड़ी है।
चल जा, कोई दरवाजे पर है, देख कौन आया है इस वक्त।
अरे राजा भैया, आप आप तो परदेश में थे ना?
हाँ बहन, मैं आज ही आया हूँ।
लेकिन मैंने सुना था कि आपका एक्सीडेंट हो गया था, आप ठीक तो हो ना भैया?
अब ये तेरा कौन सा भाई आ गया?
हाँ बहन, मैं ठीक हूँ, तभी तो तेरे सामने खड़ा हूँ।
मम्मी जी, ये मेरे मुँह बोले भाई हैं, आज ही परदेश से आए हैं।
प्रणाम मम्मी जी। बहन, इस झोले में मिठाइयाँ हैं, तू रख ले इसे। माफ़ कर दीजिए मम्मी जी, मैं दिवाली में नहीं आ सका।
आओ भैया बैठो।
एक तो तू दिवाली बाद आया है, दूसरा एक डब्बा मिठाई का डब्बा लेके चला आया है। तुझे पता नहीं है रीति रिवाज के बारे में क्या? सभी परिवार वालों के लिए कपड़े भी लगते हैं।
मुझे माफ़ कर दीजिए, रीत रिवाज बताने के लिए तो माँ होती है। ना मधु की माँ है ना मेरी। शादी अभी हुई नहीं तो कौन बताएगा रीत रिवाज। मम्मी जी, हम दोनों भाई बहन बहुत बदनसीब हैं। इसके भाई भाभी ने इसे छोड़ दिया और मेरे पापा ने सौतेली माँ ला के मुझे छोड़ दिया।
मम्मी जी, आप मुझे चार बातें सुनाती हैं, मैं बर्दाश्त कर लेती हूँ, पर मेरा भाई क्यों?
रहने दे बहन, मैं चलता हूँ।
मम्मी जी, कम से कम मेरे भाई को तो बख्श देती। आपकी चार बातें सुनने के लिए मैं हूँ यहाँ। मेरे भाई ने आपका क्या बिगाड़ा था, उसे क्यों दुखी कर दिया? मम्मी जी, आपकी भी एक बेटी है, अगर किसी दिन आपको कुछ हो गया और ऐसा व्यवहार अगर मैं आपकी बेटी के साथ करूँगी तो कैसा लगेगा उसे?
चुप कर तू, मुझे क्यों कुछ होगा?
और तू मेरी बेटी का नाम तो लेना मत।
हाँ माँ, भाभी बिल्कुल सही कह रही है। ये घर भाभी का ससुराल और मायका दोनों होना चाहिए था। मम्मी जी ये सही कह रही है। आज से मधु मेरी भाभी नहीं बहन है। आज से जो भी मायके का फर्ज होगा मैं निभाऊंगा।
अरे समधन जी आप यहाँ?
हाँ ये बिल्कुल सही कह रहा है। आज से ये मेरी बेटी है। चल मेरी बच्ची, मैं तुझे लेने आई हूँ। चल तू अपने मायके, तेरा मायका तुझे इंतजार कर रहा है।
नहीं, मुझे माफ़ कर दीजिए, ये मेरी ही गलती थी कि मैंने इसे अपनी बेटी नहीं मान पाई। मधु बेटा, आज से ये तेरा मायका ससुराल दोनों है। मैं तुझे माँ का प्यार दूंगी।
सच मम्मी जी, मैं तो धन्य हो गई। मुझे यार दो दो माँ मिल गई और दो दो मायका मिल गया मुझे।